नमस्ते जी, नमस्ते, क्या हाल चाल है आपके? सर जी हम तो बहुत बढ़िया है, आप सुनाइएगा। हम भी बहुत बहुत अच्छे हैं, प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। हालांकि इस मोमेंट पर आपको गाइड करने की कोई आवश्यकता तो है नहीं, बट फिर भी आ, कुछ एक बातें मेरे मन में थी तो मैंने कहा चलो आपके साथ में शेयर कर लेता हूँ। सबसे पहला ये कि आ, सर थोड़ा इम्पोर्टेंट बता दीजिए, ये इस तरह के मैसेजेस आते हैं। तो देखो, इम्पोर्टेंट तो पूरा ही सिलेबस है, हर चैप्टर में से कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ जरूर पूछा जाएगा, चाहे वो एक नंबर का ही क्यों ना हो। बट स्टिल मैं आपको ये जरूर बताना चाहूँगा कि आपको क्या नहीं छोड़ना है। मैं ये नहीं कह रहा कि क्या करके जाना है, मैं बता रहा हूँ कि क्या नहीं छोड़ना है बिल्कुल भी, क्योंकि हो सकता है कि किसी बच्चे का पूरा रिवीजन ना हो पाए, कुछ छूट रहा हो। हालांकि ऐसा होना नहीं चाहिए, क्योंकि आपके पास में प्रॉपर टाइम शेड्यूल होता है और आप उसके मुताबिक टाइम फ्रेम में रहते हुए अपना सारा सिलेबस रिवाइज करेंगे। बट ये देखने में आता है कि कुछ बच्चों का रह जाता है कि एक दो चैप्टर रह गया है, तो मैं उसके लिए बता रहा हूं कि आपको इस बात को श्योर करना है कि आपका ये चैप्टर ना रह गया हो, ये आपको जरूर जरूर करके जाने हैं। ये ए कैटेगरी के चैप्टर्स हैं। अगर मैं बात करूं आपसे कस्टम लॉ के अंदर, तो लेवी एग्जम्पशन, रेमिशन, अबेटमेंट वाला, import export procedure, valuation, types of duties, आपका रिफंड का और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, इनमें से छूटना नहीं चाहिए किसी भी हालत में, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद में फिर जीएसटी के अंदर आपका place of supply, exemption, computation, reverse charge, input tax credit, registration, manner of payment, refund, audit inspection, demand recoveries and penalties, इनमें से छूटना नहीं चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि यही करके जाने बस, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं, मैं कह रहा हूं गलती से भी छूट ना जाए ये चैप्टर, ध्यान रख के चलिएगा। ये इंपॉर्टेंट या ए कैटेगरी में ये चैप्टर्स आपके आते हैं। तो रिवाइज तो आपको सारा सिलेबस ही करके चलना है। तो वैसे सारा सिलेबस कवर भी कराया है आपके क्लास के अंदर, उसके रिवीजन वीडियोस भी आपके पास में अवेलेबल हैं, तो करके तो सारा ही रिवाइज जाना है आपको, ठीक है। इस मोमेंट पर आप ये नहीं कर सकते कि मैं ये करके जाऊं ये ना करके जाऊं, ध्यान रखना जो इस मोमेंट पर रिवाइज नहीं करके जाओगे तो उसके संबंध में अगर क्वेश्चन आया तो उसका आंसर लिखना थोड़ा सा कठिन आपके लिए हो सकता है, इसलिए सारा सिलेबस आपका इस समय रिवाइज होना चाहिए। आपके पास जो भी 18-19 घंटे का समय बनता है उस समय के अंदर, यानी डीटी का पेपर देने के बाद आपको अपना उन 18 घंटों का एक टाइम शेड्यूल बना के चलना है कि मुझे कस्टम्स में इतने घंटे चाहिए, जीएसटी में इतने चाहिए। इसमें मैं आपको कोई स्टैंडर्ड व्यू नहीं दे के चल रहा हूं, because हर बच्चे की अपनी नीड होती है। किसी का आईटीसी का चैप्टर बहुत शानदार तरीके से उसको ग्रिप में है तो उसे रिवाइज करने में कम समय लगेगा, है ना। किसी का वैल्यूएशन बहुत शानदार तरीके से है, उसे रिवाइज करने के लिए बहुत नाम मात्र में समय लगेगा। तो डिपेंड करता है कि आपका किस चैप्टर, आपकी कैसी ग्रिप है अपनी पर्सनली, तो उसके हिसाब से आप एक टाइम शेड्यूल बनाइए 5-10 मिनट के अंदर, और उसके बाद फिर उस, उसको आप फॉलो करके चलिएगा, ठीक है। यहाँ पर हाईली एडवाइजेबल एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, मैं वो बताऊंगा जो मैंने किया था। <clears throat> कि आप इस लास्ट मोमेंट पर चंद घंटों के समय में चीज़ों को रिवाइज ना करके बल्कि आप उनको रिकॉल करने का प्रयास करें। एक तो तरीका होता है बाबू मेरे ऐसे करके कि हाँ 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 ये सप्लाई ऐसे, प्लेस ऑफ सप्लाई ऐसे ऐसे, हम्म, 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 ये क्या हो रहा है, है ना। या फिर देखा हाथ रखा ऐसे, ये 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 देखा हाथ रखा फिर याद किया, ये कुछ नहीं हो रहा है, ये आपकी पढ़ाई नहीं हो रही है। वो क्या होता है कि आंखें देखती हैं, कुछ समय के लिए शॉर्ट टर्म मेमोरी के अंदर चीज जाती है तो आप उसे तुरंत बोल पाते हैं, लेकिन अगले दिन तक वो आपकी शॉर्ट टर्म मेमोरी से उड़ चुकी होगी, इसलिए वो किसी काम का रिवीजन नहीं है। इस मोमेंट पर आप रिवाइज ना करके रिकॉल करें। तसल्ली से तीन चार कागज अपने हाथ में ले लें, कोरे कागज, जैसे मैंने किया था वो मैं आपको बता रहा हूं, और किसी एक एकांत स्थिति में चले जाएं, छत पर भी जा सकते हैं, लेकिन छत पर इधर उधर ना झांकें तो ये ध्यान रहे, क्योंकि बहुत सारी आंखें आपकी तरफ हो सकती हैं, क्योंकि आप सीए कर रहे हो इसलिए। तो अगर आप अपने पे कंट्रोल रख सकते हैं तो छत पे जा सकते हैं, अदरवाइज आप अपने रूम में बैठिए, घूमिए, जैसे मर्जी करिए, और चीज़ों को रिकॉल करना शुरू करो कि यार सप्लाई का मतलब क्या होता है, कौन कौन से हेडिंग थे, विद कंसीडरेशन, विदाउट कंसीडरेशन में चार पॉइंट कौन कौन से हैं, उन चीज़ों को आप अपने आप से बड़बड़ाते हुए, बोलते हुए आप उनको, या मन मन में जैसे मर्जी करके आप चीज़ों को रिकॉल करो, ठीक है। तो वहाँ पर ऐसा होगा कि कुछ चीज़ आपको याद नहीं आएगी, यार एफ ओ सी चार तरह की सप्लाई होती है फ्री ऑफ कॉस्ट वाली, एक याद नहीं आ रही यार, कौन सी थी, कौन सी थी, कौन सी थी। ज़्यादा दिमाग मत लगाओ, ज़्यादा टाइम मत लगाओ, बेसिकली याद नहीं आ रही तो यार यहाँ पर मुझे एक पॉइंट याद नहीं आया है, ऐसे करके, ठीक है। तो वो आपने अपने पास जो कोरा कागज ले रखा है उस पर आपने वो लिख दिया है, फिर आगे बढ़ गए, ठीक है। तो उसमें शेड्यूल वन ही आ गया, शेड्यूल टू आ गया, शेड्यूल थ्री आ गया, मिक्स सप्लाई कंपोजिट हो गई, वैसे करे कर दिया। अब आगे प्लेस ऑफ सप्लाई चैप्टर के ऊपर सेक्शन नंबर सात, आठ, नौ, दस, यार दस नंबर में क्या था वो याद नहीं आ रहा, या नौ नंबर में क्या था याद नहीं आ रहा, तो ठीक है सेक्शन नंबर नौ मैं I am not able to recall. तो जो आप रिकॉल कर पा रहे हैं रिकॉल कर लिया, और जो रिकॉल नहीं कर पा रहे हैं वो आपने कागज में लिख लिया है, ठीक है। इससे क्या हो रहा है, आप पाएंगे कि एक इतनी स्पीड से आपका सिलेबस रिवाइज हो रहा है या रिकॉल हो रहा है जो आपने सोचा भी नहीं था, फटाफट से। दूसरा, आपने बिना बुक के चीजों को रिकॉल आज इस अवस्था में कर सकते हो, तो ये श्योर है कि कल आप एग्जामिनेशन हॉल में भी उसे अच्छे से रिकॉल कर सकते हो, ठीक है। अब हो गया रिकॉल बिना किताब के तो कल भी होगा, ये गारंटी है। लेकिन आज आपने किताब से देख के रिवाइज किया तो गारंटी नहीं कि कल को आपको एग्जामिनेशन हॉल में पॉइंट याद भी आ जाएगा, इसलिए आप चीजों को रिकॉल करें, ठीक है। तो आपके हाथ में जो तीन चार पेज थे वो पेज आपके भर जाएंगे कि भाई आपको ये चीज याद नहीं आई है। अब जो जो आपको याद नहीं आया वो आपकी वीकनेस थी, तो आपको यहाँ क्या करना है कि आपने अपनी स्ट्रेंथ तो अपने पास में है ही है, जो वीकनेस थी वो कागज पे निकाल ली बाहर के, यार ये मेरा वीक एरिया है। तो अब किताब के सहारे उन पॉइंट्स को अच्छे से एम्फेसाइज करते हुए आप उनको यहाँ से देखिए, तो अगले दिन जब आप पेपर में जा रहे होंगे तो आप पूरा कॉन्फिडेंट होंगे कि हाँ मुझे सब कुछ आता है, क्योंकि जो वीकनेस थी उसको अभी ताज़ा ताज़ा देख कर आए हैं तो उसे इतनी जल्दी से भूलने वाले हैं नहीं, और वैसे भी वो कंटेंट कम था जैसे बुक से आप देख कर आ रहे हैं। इस प्रकार से बातों को करके चलिएगा। जो मेरे रिवीजन वीडियोस हैं उनको भी साथ में रख के चल सकते हैं, ये भी एक ऑल्टरनेट है कि आप, लेकिन उसमें काम करना, सिर्फ सुनना ही नहीं, मुझसे आगे चलना, जो मैं रिवीजन वीडियो के अंदर बोल रहा हूं उसे फास्ट फॉरवर्ड पे रखना और मुझसे आगे चलना, इस तरह से आप वहां पे कर सकते हैं। तो ये सारा मैंने आपको बता रखा है कि इस समय आपको रिकॉल करने की आवश्यकता, जिससे कॉन्फिडेंट होकर एग्जामिनेशन हॉल में आप जाओगे। तो वही तीन चार <clears throat> तीन चार अपने ब्लैंक पेपर हो गए, रिकॉल ऑल द कॉन्सेप्ट्स, और उनको कागज पर लिखिएगा और फिर उनको किताब से रिवाइज कर सकते हैं। <clears throat> तीन चार दिन पहले, इवन हफ्ता भर हो गया, मैंने आपके जो लेटेस्ट अमेंडमेंट थी छः महीने की, उनका एक रिवीजन वीडियो डाला है सुपर फास्ट करके, क्योंकि लेटेस्ट अमेंडमेंट में से पूछा जाता है क्वेश्चन, तो आप उनको वहां से रिवाइज कर सकते हैं। इवन आधा घंटे से भी कम समय का वीडियो है, उसको भी आप थोड़ा और फास्ट फॉरवर्ड, हालांकि आवश्यकता नहीं क्योंकि मैंने खुद फास्ट फॉरवर्ड ही उसमें बोला है, तो लगभग 25-26 मिनट का वो वीडियो है, उसे आप जरूर जरूर देख कर जा रहे हैं। 25-26 मिनट में आपकी सारी की सारी छह महीने की अमेंडमेंट वहां पर कवर हो जाती है, तो इस वीडियो को आप जरूर देख रहे हैं, राइट। अच्छा जी, तो ये तो हो गई आपकी तैयारी की बात कि डीटी का पेपर देने के बाद आपको अपनी तैयारी कैसे करके चलनी है। अब बात करते हैं एग्जामिनेशन हॉल के अंदर। यार ये है आपका असल टेस्ट, यहां के लिए आप तैयारी कर रहे थे इतने लंबे समय से। जो 100 मीटर की रेस लगाते हैं और जीतते हैं, या ओलंपिक की बात करूं तो वो कई वर्षों तक मेहनत करते हैं उस चंद सेकंड के गेम के लिए। तो आपका भी ये तीन घंटे का यहां पर गेम है, रंगारंग कार्यक्रम है, एक मुकाबला है, कुश्ती मुकाबला है, एग्जामिनर वर्सेस सी स्टूडेंट। अब आपको वहां पर कैसे हैंडल करना है, कैसे मैनेज करना है, ये एक आर्ट है। मेरी बात सुनना, जब दो पहलवान आपस में भिड़ते हैं तो सिर्फ ताकत के दम पर ही जीत नहीं होती, वहां यह भी देखना होता है कि पहलवान को दाव लगाने कैसे आते हैं। दाव, ताकत के साथ साथ आपको दाव लगाना भी आना चाहिए। तो उसके लिए मैं आपको बताऊं, सबसे पहले तो बात यह रख के चलें कि आप थ्योरी क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर रहे हैं, मतलब सामने वाले को वहां से गिराने का प्रयास करें जहां से आपको उसका वीक पॉइंट दिख रहा हो या आपकी जहां स्ट्रेंथ आ रही हो। क्योंकि जब आप एग्जामिनेशन हॉल में होते हैं, पेपर आपके हाथ में आता है, तो आप नर्वस तो होते हैं। कोई ये कहे कि मैं नर्वस नहीं हूं भाई साहब, मैं तो बहुत ही, ऐसा कोई मुझे, मैं तो हूं नहीं, मतलब यार होता है, आप कितना भी कंट्रोल कर लीजिए लेकिन धड़कनें बढ़ती हैं, कैसा पेपर आएगा, क्या होगा, कैसे होगा, गरम गरम सांसें भी आनी शुरू हो जाती हैं। लेकिन आधे घंटे तक वो चलता है और आधे घंटे बाद आप बिल्कुल नॉर्मल हो जाते हो, कूल हो जाते हो और ठीक से अपना काम करना शुरू कर देते हो। तो पहले 30 मिनट को आपने ठीक से बना के चलना है, मैनेज करके चलना है। इसलिए हाईली रिकमेंडेड कि आप शुरू में थ्योरी क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं, न्यूमेरिकल क्वेश्चन मत करना, डिजिट के साथ प्ले मत करना उस पहले 30 मिनट के अंदर, क्योंकि वहां वैसे ही आपके दिमाग की स्थिति ठीक नहीं है, हलचल ज्यादा है दिमाग के अंदर, डिजिट के साथ प्ले करोगे तो गलती होने के हाई चांस हो जाते हैं। इसलिए थ्योरी क्वेश्चन को करें और वहां से आप अपने 30 मिनट को निकालें, ठीक है। उसके बाद आप न्यूमेरिकल क्वेश्चन करेंगे। दूसरी अहम बात कि जो भी आपके क्वेश्चंस आते हैं वो आ, कुछ क्वेश्चन प्योर थ्योरेटिकली आएंगे, कुछ केस स्टडी टाइप आएंगे, कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आपके यहां निकल कर आएंगे, एमसीक्यूज या केस सिनेरियोज भी आपके आएंगे। तो किसी भी तरह का हो, आपको क्वेश्चन को तीन भागों में डिवाइड करके चलना है, facts and issue, legal position और कंक्लूजन। बड़ी बात बोलने जा रहा हूं, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना मालिक। मैं आपको दाव लगाना सिखा रहा हूं, ताकत कितनी भी हो, कितनी भी कॉन्सेप्ट क्लियर क्यों ना हो, कितनी भी प्रैक्टिस क्यों ना कर रखी हो, अगर यहां पहलवान को देख के डर गए और दाव ठीक से ना लगा पाए तो कितने ही ताकतवर क्यों ना हो, हार के ही आओगे, ध्यान रखना। तो दाव लगाना सिखा रहा हूं, डिवाइड एंड रूल का दाव ये लगाना। डिवाइड एंड रूल क्या है, मैंने कई बार क्लास में भी आपको बताया है, मैं फिर से आपको बता रहा हूं कि आप क्वेश्चन को तोड़िए यार। क्वेश्चन मैं कह रहा हूं छह पेज का क्वेश्चन अकेला ही क्यों ना सही, आप उसे तोड़ो यार पहले। और तोड़ते समय आप फैक्ट्स और इश्यू, उसको फैक्ट्स इश्यू का मतलब आप उसको समराइज कर लीजिए। अब देखिए, मान लीजिए एमसीक्यू बेस्ड केस सिनेरियो वाला क्वेश्चन है, तो ये आप रफ वर्क कर सकते हैं, मतलब रफली आप उसकी समरी बना लीजिए डायग्रामेटिकली या जैसे भी जो आपको ठीक लगे, ताकि क्वेश्चन को एट ए ग्लांस आप देख पाओ। या अगर मान लो डिस्क्रिप्टिव वाला क्वेश्चन है तो आप उसकी लिखिए पॉइंट्स, जो बुलेट पॉइंट्स हैं क्वेश्चन के उनको आप वहां पर लिख दीजिए। मैंने कई सारे क्वेश्चन आपको करवा भी रखे हैं इसी तरीके से। और उसके अंदर आप अपने इश्यू को आइडेंटिफाई कीजिए कि उसमें प्रॉब्लम कहां पर आ रही है, ठीक है। उसके बाद दूसरा नंबर आएगा आपका यहां पर लीगल पोजीशन का, प्योर जो लॉ है, सेक्शन है, रूल है, नोटिफिकेशन है, सर्कुलर है, जो भी है, आप उसे यहां पर अगर लिखने की जरूरत है तो लिखिए, लिखने की जरूरत नहीं है तो सिर्फ रिकॉल कीजिएगा। और उसके बाद बातों को कंक्लूड कर देना। इस लॉ के संबंध में इस फैक्ट्स को देखते हुए आप क्या कंक्लूड करना चाहते हैं। लेकिन इन तीनों को करते समय एक सबसे अहम बात मैं बताने जा रहा हूं, इस बात को आप मिस नहीं कर सकते। ये तीनों काम इकट्ठे मत करना। दिमाग ऐसा ही होता है, वहां घबराता है एग्जामिनेशन हॉल के अंदर। जब आप क्वेश्चन पढ़ रहे होते हैं, मैं सर डिसेंट लेमिनेट्स इंपोर्टेड रेजन ये सो एंड सो ये पढ़ रहे हैं जब आप यहां पे, तो आपका दिमाग इसको समराइज भी कर रहा है हाथ के हाथ एक लाइन पढ़कर, इसके संबंध में लॉ भी रिकॉल कर रहा है और हाथ के हाथ कंक्लूड भी कर रहा है। वो तीनों काम इकट्ठे करके चलता है और यहीं से घबराहट पैदा हो जाती है और आप क्वेश्चन को गलत करके आते हैं।
मेरा कहना मान जाना इतना सा, जब आप समरी बना रहे हो ना तो पूरे मौज के साथ समरी ही बनाना, उस समय लॉ को रिकॉल मत करना। हालांकि हिलोरें आएंगी कि बेटा इसके संबंध में ये लॉ है, ये सेक्शन है, कंट्रोल करना। पहले समरी बना लो पूरे क्वेश्चन की, देख लिया। अब प्योर लॉ रिकॉल, एक समय में एक काम। समरी बन रही तो सिर्फ समरी ही बनेगी। ऐसे मान के चलो जैसे कि ये एक क्वेश्चन तीन व्यक्तियों को अगर सॉल्व करना हो और तीनों को काम दिया जाए, भैया तुझे समरी बनानी है, तुझे इसके संबंध में सिर्फ लॉ बताना है और तुझे बातों को कंक्लूड करना है, तो आप अपने आप को खुद को ही तीन हिस्सों में बांट दो कि तो आप तीन पर्सन हो, आप थ्री इन वन हो। तो कहने का मतलब ये कि एक समय में आपको एक काम करके चलना है। करके देखना यार, आपको बड़े से बड़ा क्वेश्चन भी ईजी लगेगा। लेकिन ये इतना आसान काम भी नहीं है। जब क्वेश्चन पढ़ते हो तुरंत उसका ट्रीटमेंट दिमाग में चलता है कि अच्छा इसका ऐसे कर दूं, उसका ऐसे कर दूं, वाह गलती कर बैठते हो यार। तो रिलैक्स, कूल माइंड से पहले क्वेश्चन को समझिए। आंसर कठिन नहीं होता, क्वेश्चन को समझना मुश्किल होता है, ठीक है। उसके बाद जब आपका एग्जाम हो जाए तो एक फोन मुझे कीजिएगा nine eight one double zero one two one six one पर और बताना पेपर कैसा गया। और जैसा भी जाए, अच्छा गया तो अच्छा बताना, बुरा जाए तो बुरा बताना। पेपर को डिस्कस विस्कस किसी से करना मत, फुलेस्ट एंजॉय करना, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि आप जैसा करके आए हो आपके हिसाब से सारे पॉइंट सही हैं, लेकिन हो सकता है कि इक्का दुक्का कोई छोटा मोटा क्वेश्चन गलत हो गया, और होते हैं छोटी मोटी गलतियां हर व्यक्ति से होती हैं, ठीक है। तो जब आपको एग्जामिनेशन हॉल के बाहर वो गलतियां दिखाई देंगी ना, तो बार बार मन में आएगा ओ शिट यार, शिट यार, अगर मुझे थोड़ी देर के लिए कॉपी वापस मिल जाए तो मैं उसे ठीक कराऊं। रात भर वैसे ही सपने आएंगे। तो बिना बात अपने आप को परेशान करने से कोई फायदा है नहीं। तो आप जस्ट एंजॉय करें, अच्छे से एग्जाम देकर आएं। राधा रानी कृपा आपके ऊपर सदा सदा यूं ही बनी रहे, इन्हीं कामनाओं के साथ मैं आपसे विदा लूंगा। घबराना नहीं है और एक बहुत ही मजे हुए पहलवान की तरह आपने वहां जाना है और अच्छे से दाव लगाकर आना है और ऑल इंडिया हाईएस्ट आपको लेकर आना है। राधा रानी कृपा आपके ऊपर सदा सदा यूं ही बनी रहे, इन्हीं कामनाओं के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं। Wish you all the very best. Bye dear, bye, tata, love you, bye bye.